इस क्लास में हम लोग Science के चैप्टर नंबर 16 को आगे कंटिन्यू करेंगे, जिसमें कि हमें Electric Current और उसके Chemical Effects के बारे में पढ़ना था। अगर आपने इसका पार्ट 1 नहीं देखा है तो उसको भी जरूर देख लीजिएगा। इसी वीडियो के पिन्ड कमेंट में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। जैसा कि आपको पता है कि बोर्ड्स के एग्जाम में चैप्टर के बीच से कहीं से भी क्वेश्चन बनाकर पूछा जा सकता है और उनको सॉल्व कर पाने के लिए हमारे लिए चैप्टर को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। चैप्टर्स को सबसे आसान तरीके से समझने के लिए आप DAV GURU के PLAYLIST में जा सकते हैं, जहाँ पर अलग-अलग कैटेगरीज में आपको हर क्लासेस के वीडियोस मिल जाएंगे। यहाँ से आप अपने क्लास के वीडियोस को कभी भी बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिएगा ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन भी आप तक सही समय पर पहुंचता रहे। पिछले क्लास में हमने यहाँ तक के सभी टॉपिक्स को कंप्लीट कर लिया था। ये सब आपको पार्ट 1 में मिल जाएगा। आज हम लोग यहाँ से शुरू करने वाले हैं, जिसमें कि सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे conversion of chemical energy into electrical energy के बारे में। चलिए आज का सबसे पहला टॉपिक स्टार्ट करते हैं, conversion of chemical energy into electrical energy. Chemical energy को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कैसे कन्वर्ट किया जा सकता है और इस कन्वर्जन से हमारा क्या फ़ायदा होता है, उसी के बारे में यहाँ पर हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। हम लोग जानते हैं कि एनर्जी को एक रूप से दूसरे रूप में बदलना पॉसिबल है और एनर्जी को ना तो क्रिएट किया जा सकता है ना ही इसको डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। और इस चीज़ को हम लोग लॉ ऑफ कंजर्वेशन भी बोलते हैं, जिसके बारे में हम आपको क्लास 6 या 7 में भी पढ़ाए थे। हम लोग पढ़े थे कि energy can neither be created nor be destroyed, only it can be converted from one form to another. मतलब एनर्जी को ना तो बनाया जा सकता है ना ही इसको ख़त्म किया जा सकता है, बस इसको एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है। हम लोग अपने डेली लाइफ में बहुत सारे एनर्जी कन्वर्जेंस देखते हैं, उनको काउंट करना पॉसिबल नहीं है। Endless number of energy convergence हमारे डेली लाइफ में होता है। जैसे कि जब हम लोग बल्ब जलाते हैं तब भी एनर्जी कन्वर्जन होता है, जब हम लोग फैन चलाते हैं तब भी एनर्जी का कन्वर्जन होता है। बल्ब जलाने पर इलेक्ट्रिकल एनर्जी लाइट एनर्जी में कन्वर्ट होता है और फैन चलाने पर इलेक्ट्रिकल एनर्जी मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होता है। उसी तरह जब हम लोग हीटर चलाते हैं तो उसमें भी एनर्जी का कन्वर्जन होता है। आपको कमेंट में लिखकर बताना है कि यहाँ पर कौन से एनर्जी का कन्वर्जन किस रूप में होता है। इनपुट में हम लोग कौन सा एनर्जी देते हैं और आउटपुट में हमें कौन सा एनर्जी मिलता है। इलेक्ट्रिक सेल्स, जिसके बारे में हम लोग क्लास 6 में पढ़े थे, ये एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि हमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोवाइड करवाता है at the expense of chemical energy. मतलब केमिकल एनर्जी को खर्च करके बदले में हमें उससे इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलता है। इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि सेल एक ऐसे डिवाइस का एग्जाम्पल है जो कि केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। एक इटालियन साइंटिस्ट थे जिनका नाम था अलेसांद्रो वोल्टा, उन्होंने प्रैक्टिकली एक डिवाइस बनाकर दिखाया था कि कैसे एनर्जी का कन्वर्जन हो सकता है। उन्होंने 1790 में वोल्टाइक सेल बनाया था, जिसमें कि केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होता था। उसी वोल्टाइक सेल का सेटअप यहाँ पर दिया गया है। अभी हम लोग समझेंगे कि ये काम कैसे करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर एग्जाम में क्वेश्चन आता है। आपको बोला जाएगा कि आप वोल्टाइक सेल को एक्सप्लेन करके बताइए। आप याद रखिएगा कि जब भी आप एग्जाम में इसको एक्सप्लेन करें ना, तो साथ में ये डायग्राम भी जरूर बना दीजिएगा, तब आपको अच्छा मार्क्स मिलेगा। वोल्टाइक सेल बनाना बहुत सिंपल है। इसके लिए सिंपली आपको एक बीकर लेना है और उसमें दो रॉड्स आपको डालने हैं। एक रॉड जिंक का होना चाहिए और दूसरा कॉपर का होना चाहिए। उसके बाद आपको इस बीकर में एक लिक्विड भी डालना है। कौन सा लिक्विड? तो डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड आपको इसमें डालना है। जब आप इतना कर देंगे ना, तो जिंक रॉड जो है ना, वो नेगेटिव टर्मिनल की तरह बिहेव करने लगेगा और जो कॉपर रॉड है वो पॉजिटिव टर्मिनल की तरह बिहेव करने लगेगा। अगर आप एक एलईडी बल्ब को लेकर उसके नेगेटिव टर्मिनल को जिंक रॉड से कनेक्ट कर देते हैं और पॉजिटिव टर्मिनल को कॉपर रॉड से कनेक्ट कर देते हैं, तो ये बल्ब ग्लो करने लगेगा। लेकिन यहाँ पर ऐसा क्या हो जाता है जो बल्ब ग्लो करने लगता है, उसी के बारे में यहाँ पर डिटेल में बताया गया है। चलिए इसको पढ़ लेते हैं। जब दो रॉड्स को, जिसमें कि एक जिंक का बना होता है और दूसरा कॉपर का बना होता है, जिसको कि इलेक्ट्रोड्स कहते हैं, उनको डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के सॉल्यूशन में डुबाया जाता है तो एक केमिकल रिएक्शन होता है उसी सिस्टम के अंदर में। इसी रिएक्शन के कारण इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस होता है, जिसके वजह से ये बल्ब जलने लगता है। और ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी आया कहाँ से? ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी आया केमिकल एनर्जी से, जो कि यहाँ पर प्रेजेंट था। यही केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो गया, जिसके वजह से ये बल्ब जल पाया। जब हम लोग दोनों रॉड्स को किसी टॉर्च के बल्ब से या एलईडी बल्ब से कनेक्ट कर देते हैं यूजिंग द मेटल वायर्स, तो करंट उसके थ्रू फ्लो करने लगता है और एलईडी बल्ब या टॉर्च का बल्ब जलने लगता है। इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि वोल्टाइक सेल Electric Current या इलेक्ट्रिकल एनर्जी के सोर्स की तरह काम करता है। आजकल जो हम लोग बैटरी यूज़ करते हैं ना, वो वोल्टाइक सेल का कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करके ही बना होता है। वोल्टाइक सेल के बारे में एक और बात हम लोग बोल सकते हैं कि वोल्टाइक सेल एक ऐसा डिवाइस है जो कि केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। अब चलिए हमारे अगले टॉपिक पर आते हैं, जिसका टाइटल है chemical effects of electric current. Electric current के कारण क्या-क्या केमिकल इफेक्ट्स हमें लिक्विड में देखने को मिल सकते हैं, उसी के बारे में यहाँ पर हमें डिटेल में पढ़ना है। अभी हम लोग जस्ट पढ़े कि लिक्विड में होने वाले केमिकल चेंज के वजह से हमें इलेक्ट्रिक इफेक्ट देखने को मिलता है। जो बल्ब जलने लगा था ना, वो क्यों जलने लगा था? क्योंकि लिक्विड में कुछ केमिकल चेंज हो रहा था। आसान भाषा में बोले तो हम लोग केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन क्या इसका उल्टा भी पॉसिबल है? क्या हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी को भी केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं क्या? अगर हम लोग किसी लिक्विड से Electric Current को पास करवाएंगे तो क्या हमें उसमें कोई केमिकल चेंज देखने को मिल सकता है क्या? इन्हीं सब क्वेश्चंस का आंसर अभी हमें पता चलेगा इसी चैप्टर में आगे पढ़ने के बाद। एक ब्रिटिश फिजिसिस्ट थे जिनका नाम था माइकल फराडे। उन्होंने 1834 में एक एक्सपेरिमेंट किया था उन्होंने इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू ऐसे लिक्विड जिसमें कि आयंस मौजूद होते हैं, उसके थ्रू उन्होंने इलेक्ट्रिसिटी को पास करवाया था। इस एक्सपेरिमेंट से उन्हें पता चला कि जब आयनिक सॉल्यूशन से, जिसको कि इलेक्ट्रोलाइट भी कहा जाता है, जब इलेक्ट्रोलाइट से करंट को पास करवाया जाता है तो उसमें केमिकल चेंज देखने को मिलता है और इन्हीं रिजल्टिंग इफेक्ट्स को केमिकल इफेक्ट्स ऑफ करंट के नाम से जाना जाता है। फैराडे ने इस प्रक्रिया को इलेक्ट्रोलाइसिस का नाम दिया था। ऐसा इसीलिए क्योंकि जब लिक्विड से इलेक्ट्रिसिटी को पास करवाया जाता है तो उसमें केमिकल चेंज देखने को मिलता है और ऐसा हर लिक्विड के साथ नहीं होता है, केवल इलेक्ट्रोलाइट के साथ होता है। इसीलिए इलेक्ट्रोलाइट से ही इलेक्ट्रोलाइसिस वर्ड का निर्माण कर दिया गया। तो इलेक्ट्रोलाइसिस क्या होता है इसको बताने के लिए आसान भाषा में हम लोग बोल सकते हैं कि जब किसी इलेक्ट्रोलाइट के थ्रू या जब किसी आयनिक सॉल्यूशन के थ्रू करंट को पास करवाया जाता है, मान लेते हैं यहाँ पर बैटरी जोड़ दिए और इसका दोनों टर्मिनल हम लोग लिक्विड में डाल दिए, जब इसे करंट पास करेगा ना तो इसमें हमें एक केमिकल चेंज देखने को मिलता है। इलेक्ट्रोलाइट में केमिकल चेंज होने की इसी प्रक्रिया को इलेक्ट्रोलाइसिस कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक do you know दिया गया है, इसमें बताया जा रहा है कि जब इलेक्ट्रिक करंट को किसी प्योर मेटेलिक कंडक्टर से पास करवाया जाता है, चाहे वो प्योर मेटेलिक कंडक्टर सॉलिड हो या लिक्विड हो, मेटल जो है ना लिक्विड फॉर्म में भी हो सकता है, जैसे कि मरकरी, मरकरी एक मेटल है और ये लिक्विड फॉर्म में है। तो बोला जा रहा है कि जब ऐसे मेटेलिक कंडक्टर से करंट को पास करवाया जाता है तो उसमें कोई केमिकल इफेक्ट हमें देखने को नहीं मिलता है, मतलब उसमें उसका केमिकल कंपोजिशन में हमें कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलता है। इसमें हमें केवल एक ही इफेक्ट देखने को मिलता है, वो है हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट। अगर आप किसी मेटेलिक कंडक्टर को लेकर उसमें करंट को फ्लो करवाएंगे ना तो ये गर्म होने लगेगा, इसमें आपको हीटिंग इफेक्ट देखने को मिलेगा, इसमें कोई केमिकल चेंज नहीं होगा, सिर्फ ये गर्म होगा। ऐसा तो हम लोग क्लास सेवन में भी पढ़े थे, इसके बारे में डिटेल में पढ़े थे। ये जो हीटर होता है, हीटर में जो कॉइल लगा होता है, इसी कॉन्सेप्ट पे काम करता है ना। इसमें जब हम लोग करंट को फ्लो करवा देते हैं तो कॉइल गर्म होने लगता है और इसी का हेल्प से हम लोग अपने रूम को गर्म कर पाते हैं ठंड के दिनों में और अपने शरीर को भी गर्म कर पाते हैं। अब हमें एक छोटा सा एक्टिविटी करना है जिससे कि हमें पता चलेगा कि आखिर किस तरह का केमिकल चेंज होता है जब हम लोग किसी आयनिक सॉल्यूशन से, जब हम लोग किसी इलेक्ट्रोलाइट से इलेक्ट्रिक करंट को पास करवाते हैं। माइकल फैराडे ने तो हमें डायरेक्ट बता दिया था कि जब हम लोग किसी लिक्विड से इलेक्ट्रिक करंट को पास करवाएंगे तो इसमें केमिकल चेंज होगा और इस प्रोसेस को इलेक्ट्रोलाइसिस कहेंगे। लेकिन एग्जैक्टली किस तरह का केमिकल चेंज होगा अभी हमें एक्टिविटी से पता चल जाएगा। इस एक्टिविटी में हम लोग वाटर का इलेक्ट्रोलाइसिस करेंगे, वाटर से होकर करंट को गुजरने देंगे और देखेंगे कि वाटर में किस तरह का केमिकल चेंज होता है। इसके लिए हमें कुछ सामान चाहिए, जैसे कि 9 वोल्ट का बैटरी अगर 9 वोल्ट का नहीं भी है तो आप 1.5 वोल्ट का 6 सेल्स को मिलाकर एक 9 वोल्ट का बैटरी भी बना सकते हैं। उसके बाद हमें दो ग्रेफाइट पेंसिल चाहिए, एक बीकर चाहिए, टैप वाटर चाहिए, कनेक्टिंग वायर्स चाहिए और टेप चाहिए। सबसे पहले तो आपको पेंसिल के दोनों एंड को नुकीला बना लेना है ताकि इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन अच्छे से हो सके। उसके बाद आपको कुछ ऐसा अरेंजमेंट बना लेना है। जो बीकर आप लिए थे उसमें आपको टैप वाटर रख देना है। उसके बाद आपको दोनों पेंसिल्स को ऐसे सेट कर देना है। पेंसिल्स को ऐसे लटकाने के लिए आप एक कार्डबोर्ड का शीट का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें छेद करके पेंसिल को घुसा देंगे ना तो पेंसिल ऐसे लटक जाएगा। आपको ध्यान रखना है कि पेंसिल का जो टिप है ना नीचे वाला, वो इसका बॉटम में नहीं सटना चाहिए और दोनों पेंसिल के बीच में थोड़ा सा डिस्टेंस रहना चाहिए, दो से तीन सेंटीमीटर का। इतना करने के बाद बैटरी का एक टर्मिनल आपको एक पेंसिल से जोड़ देना है और दूसरा टर्मिनल दूसरे पेंसिल से जोड़ देना है। उसके बाद आपको तीन से चार मिनट वेट करना है। आप देखेंगे कि दोनों पेंसिल के पास बहुत छोटे छोटे बबल्स क्रिएट होने लगेंगे। जो पेंसिल को आप बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट करके रखे हैं ना, उसके पास जो बबल क्रिएट हो रहा है वो एक्चुअल में ऑक्सीजन गैस का बबल है। और जो पेंसिल को आप बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट करके रखे हैं उसके पास जो बबल क्रिएट हो रहा है वो एक्चुअल में हाइड्रोजन का बबल है। इससे हमें साफ पता चलता है कि H2O यहाँ पर ब्रेक होकर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में कन्वर्ट हो रहा है, मतलब यहाँ पर एक केमिकल चेंज हो रहा है। इससे ये प्रूव हो जाता है कि जब हम लोग किसी इलेक्ट्रोलाइट से होकर करंट को पास करवाते हैं ना, तो उसमें एक केमिकल चेंज होता है। इलेक्ट्रोलाइट क्यों? यहाँ पर तो हम लोग टैप वाटर यूज़ किए थे, तो आपको याद होगा हम आपको पढ़ाए थे कि टैप वाटर भी एक इलेक्ट्रोलाइट होता है, एक वीक इलेक्ट्रोलाइट होता है, इसमें बहुत कम मात्रा में आयंस प्रेजेंट होते हैं। अभी जो हम इलेक्ट्रोलाइसिस के बारे में इतना डिटेल में आपको बताया कि एक पेंसिल के पास ऑक्सीजन बबल क्रिएट होता है, दूसरे पेंसिल के पास हाइड्रोजन बबल क्रिएट होता है, ये सब हम अपने मन से नहीं बताए, ये सब एक ब्रिटिश केमिस्ट बहुत पहले ही बता चुके थे जिनका नाम था विलियम निकोलसन। उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट के थ्रू दिखाया था कि जब इलेक्ट्रोड्स को वाटर में डाला जाता है और उससे करंट पास करवाया जाता है तो बबल्स क्रिएट होते हैं। उसमें ऑक्सीजन के बबल्स भी होते हैं और हाइड्रोजन के बबल्स भी होते हैं। ऑक्सीजन बबल्स उस इलेक्ट्रोड पर बनता है जो कि बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जुड़ा रहता है और हाइड्रोजन बबल्स उस इलेक्ट्रोड पर बनता है जो कि बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जुड़ा रहता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिएगा। एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है, जिस इलेक्ट्रोड पर ऑक्सीजन बबल बन रहा था उसको एनोड कहा जाता है और जिस इलेक्ट्रोड पर हाइड्रोजन बबल बन रहा था ना उसको कैथोड कहा जाता है। ये जो पैराग्राफ है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इसको बार बार रिपीट करके आप याद कर लीजिएगा। अब हम लोग कंक्लूड करके बोल सकते हैं कि जब किसी आयनिक सॉल्यूशन से Electric Current को पास करवाया जाता है तो उसमें केमिकल चेंज होता है और सॉल्यूशन में होने वाला ये केमिकल चेंज दो चीज़ों पर डिपेंड करता है। पहला है नेचर ऑफ द इलेक्ट्रोड्स और दूसरा है nature and concentration of the solution. Electrolyte में आप जैसा इलेक्ट्रोड डालेंगे वैसा ही रिएक्शन होगा।
अगर आप इलेक्ट्रोलाइट में ग्रेफाइट का पेंसिल डाल देते हैं तो अलग तरह का रिएक्शन होगा। अगर आप जिंक और कॉपर का रॉड डाल देते हैं तो अलग तरह का रिएक्शन होगा। उसी तरह केमिकल रिएक्शन सॉल्यूशन के कॉन्सेंट्रेशन पर भी डिपेंड करता है। कॉन्सेंट्रेशन का मतलब हुआ कि जो इलेक्ट्रोलाइट हम लोग यूज़ कर रहे हैं, जो आयनिक सॉल्यूशन हम लोग यूज़ कर रहे हैं इलेक्ट्रोलाइसिस के लिए, उसमें कितनी मात्रा में आयंस प्रेजेंट है। अगर आयंस बहुत अधिक मात्रा में प्रेजेंट है तो उस सॉल्यूशन का कॉन्सेंट्रेशन अधिक होगा और इसमें अलग तरह का केमिकल रिएक्शन होगा। और अगर सॉल्यूशन में आयंस बहुत कम मात्रा में प्रेजेंट है तो उसमें अलग तरह का रिएक्शन होगा और ऐसे सॉल्यूशन को हम लोग लो कॉन्सेंट्रेशन वाला सॉल्यूशन कहेंगे। इलेक्ट्रोलाइसिस के दौरान इलेक्ट्रोड्स और सॉल्यूशन के बीच जो केमिकल रिएक्शन होता है उसके कुछ प्रोमिनेंट इफेक्ट्स, कुछ इंपॉर्टेंट इफेक्ट्स होते हैं जो कि हमें यहाँ पर दिए गए हैं। आप इन तीनों इफेक्ट्स को याद रखिएगा। पहला है metals may get deposited at the electrode surface. जब हम लोग इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं ना, तो जो इलेक्ट्रोड हम लोग इस्तेमाल करते हैं उस पर मेटल्स आकर डिपॉजिट हो सकते हैं, मेटल्स आकर इस पर जमा हो सकते हैं। इसके लिए कंडीशन ये है कि जो सॉल्यूशन हम लोग यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं ना, उसमें मेटल्स प्रेजेंट होने चाहिए। दूसरा है gaseous bubbles may get formed near electrodes. Electrolysis करते वक्त जो इलेक्ट्रोड का इस्तेमाल हम लोग करते हैं उसके नज़दीक बबल्स क्रिएट हो सकते हैं। ये तो अभी हमने एक्टिविटी में भी देखा था। और तीसरे पॉइंट में बताया कि change of colour of solution में occur due to dissolution of different ions. Electrolysis के दौरान सॉल्यूशन का कलर भी चेंज हो सकता है क्योंकि इसमें डिफरेंट आयंस आकर घुलने लगते हैं। एक और do you know यहाँ पर दिया गया है, इसमें बताया जा रहा है कि इलेक्ट्रोलाइसिस की जो प्रक्रिया है जिसमें कि आयनिक सॉल्यूशन से, इलेक्ट्रोलाइट से करंट को पास करवाया जाता है, ये मेटल से होने वाले इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्शन से बिल्कुल अलग है। और कैसे अलग है, इसका दो कारण यहाँ पर दिया गया है। पहला तो ये कि जब किसी लिक्विड से होकर करंट फ्लो करता है तो उसमें केमिकल रिएक्शन होता है, लेकिन जब किसी मेटल से होकर करंट फ्लो करता है तो उसमें कोई केमिकल रिएक्शन नहीं होता है। और दूसरा ये कि लिक्विड में मेटल्स की तरह इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन नहीं होता है, लिक्विड्स में आयन प्रेजेंट होते हैं और उसी के वजह से सॉल्यूशन में इलेक्ट्रिसिटी का ट्रांसपोर्टेशन हो पाता है। फाइनली हमने यहाँ तक ये सभी टॉपिक्स को पार्ट वन और टू में कवर कर लिया। अगर आपको इसका पार्ट थ्री भी चाहिए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। आपके क्लास के साइंस का प्लेलिस्ट ओपन करने के लिए लेफ्ट साइड में क्लिक कीजिए, वहां पर आपको साइंस के दूसरे सभी चैप्टर्स के वीडियोस मिल जाएंगे। और अगले क्लास का वीडियो देखने के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत सारे नए टॉपिक्स नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए।